हे गाइस व्हाट्स अप। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे तमिलनाडु हिस्ट्री की हमारी जो बुक है उसका चैप्टर नंबर 18 Bhakti movement हमारे एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। और देखिए शंकराचार्य जी हैं, रामानुज हैं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब हैं, हम इन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे जो हमारी बुक में दिया हुआ है और कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट जो हमें करने होंगे एग्जाम से रिलेटेड, वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, फालतू का कुछ भी ऐसा नहीं करेंगे। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अगर हम सूफ़ी मूवमेंट, सूफीज़म की बात करें तो सातवीं आठवीं शताब्दी का जो टाइम था तमिलनाडु में, उस टाइम पे भी Bhaktism जो है वो उभर के आया था। लेकिन उस टाइम के कंपैरिजन में मिडवल टाइम में बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में आपको एक डिफरेंस देखने को मिलेगा और आपको इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा इस्लामिज़्म का या सूफीज़म का, इस्लाम का हमारा जो Bhakti movement है, Bhaktism है उसके ऊपर। और जो हमारे भक्ति रिफॉर्मर्स रहे हैं उनको एक अच्छी सेप मिली इन सूफी संत के जो आइडियाज़ थे वो भी। तो देखिए हमारे जो रिफॉर्मर्स की अगर बात करें तो रामानंद साहब हैं, कबीर साहब हैं, नानक जी हैं। और देखिए सूफीज़म की अगर हम बात करें तो एक लिबरल मूवमेंट था इस्लाम के अंदर। और फर्स्ट जो सूफी संत हैं शेख इस्माइल ऑफ लाहौर हैं। और देखिए सूफीज़म की अगर ओरिजिन की बात करें तो ये पर्सिया में ओरिजिनेट हुआ। ऐसा सॉरी गाइस, यूपीएससी तो नहीं पूछती कि ओरिजिनेट कहाँ हुआ, लेकिन थोड़ा सा हमें बस पता होना चाहिए, ठीक है गाइज। और फिर क्या हुआ कि एक फे, मोस्ट फेमस जो हमारे सूफी संत हैं इंडिया के, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब हैं। और उसके बाद में देखिए उनके भी बहुत सारे फॉलोवर जो हुए उनको फिर सूफी ऑफ चिश्ती ऑर्डर कहा गया। और उनके बाद में एक और फेमस सूफी संत हैं बहाउद्दीन जकारिया साहब। तो देखिए उनके बाद में जैसे निजामुद्दीन औलिया साहब हैं वो चिश्ती ऑर्डर को बिलोंग करते हैं। और देखिए चिश्ती ऑर्डर आप सब सभी को पता है कि चिश्ती ऑर्डर जो हैं वो जैसे कि जो फॉलोवर थे हमारे मोइनुद्दीन चिश्ती साहब के, उसी ऑर्डर के जो सूफी संत रहे हैं उसी लाइन के, उनको फिर कहा गया चिश्ती ऑर्डर के सूफी संत, ठीक है गाइज। तो ऐसा कुछ डिफरेंस तो आपको देखने को नहीं मिलेगा। और एक जैसे फेमस संत थे सुहाबुद्दीन सुहरावर्दी, जो बहाउद्दीन जकारिया साहब के इन्फ्लुएंस में आए थे, तो उनको फिर सूफी ऑफ सुहरावर्दी ऑर्डर कहा गया था, ठीक है गाइज। और देखिए एक हमारे जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब हैं उनके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन देखिए उनके बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि वो सेटल्ड हो गए थे अजमेर में आके, और अजमेर को ही फिर अपना पॉइंट ऑफ एक्टिविटी बना लिया था, मतलब वहीं से वो अपनी एक्टिविटी अजमेर से ही करते थे। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट है जैसे कि निजामुद्दीन औलिया साहब हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, चिश्ती ऑर्डर को बिलोंग करते थे और एक बहुत अच्छे स्पिरिचुअल लीडर थे वो भी। और बहुत सारे जो सूफी संत हैं उनके जो आइडिया इवन आज भी प्रेजेंट हैं, हिंदू मुस्लिम दोनों फॉलो करते हैं। मतलब ऐसा नहीं था कि किसी पर्टिकुलर की वो लोग इस्लाम को ही फॉलो करेंगे, ऐसा कुछ नहीं था। अगर आप उस टाइम के बारे में बात करेंगे तो आपको ऐसा फील होगा कि बहुत अच्छी भाईचारे की भावना एक पनपी थी।
ठीक है गाइज, तो देखिए अगर हम फिर सूफीज्म की बात करें तो सूफी संत जो थे वो ये कहते थे कि love of God means love of humanity, मतलब भगवान से प्यार करने का मतलब है कि मानवता से आप प्यार करें, सर्विस करें ह्यूमैनिटी की। ये सर्विस टू गॉड मतलब ये टेंटामाउंट है, मतलब सर्वोपरि ये चीज़ें हैं कि आप मानवता की सेवा करें। ऐसा नहीं है कि आप भगवान की सेवा करें, मानवता की सेवा करें, वही सबसे बड़ा धर्म है। और सेल्फ डिसिप्लिन को कंसीडर करते थे कि as a essential condition to gain knowledge of God by sense of perception, मतलब अपने आप को ही इतना स्वच्छ रखें, साफ रखें, कोई गलती किसी का बुरा ना करें, तो इन सब चीज़ों को वो लोग मानते थे। और देखिए Sufi consider love and devotion as the only means of attaining salvation. Salvation के बारे में आपको पता है, मोक्ष की प्राप्ति। आज भी आप सुनते हैं महात्मा या जो भी लोग होते हैं कि मोक्ष की प्राप्ति आपको नहीं हो सकती, ये सब नहीं हो सकता। तो देखिए अगर लव और डिवोशन जो है, प्यार की भावना है ना, तो ये सभी जो चीज़ें हैं, किसी के साथ गलत नहीं करना, इस, इसी को वो लोग मानते थे कि यही एक रास्ता है, केवल यही एक रास्ता है जो आप मोक्ष की प्राप्ति आप कर सकते हैं। Other ideas of Sufism are like जैसे कि मेडिटेशन करना, गुड एक्शन, अच्छे एक्शन परफॉर्म करना, performance of prayer, fasting, charity, ये सब करना सूफी लोग जो थे वो इन सब चीज़ों को वो लोग मानते थे। और देखिए अगर हम बात करें गाइज तो देखिए फेमस जो रहे हैं, जैसे कि अगर हम बात करें अकबर की बात करें, मुगल बादशाह अकबर की बात करें, तो देखिए उन्होंने भी अपनी जो रिलीजियस पॉलिसी रही है उसमें कुछ सूफी डॉक्ट्राइन है उसका इन्वॉल्वमेंट किया गया है। तो इससे आप जान सकते हैं कि जो सूफी मूवमेंट था एक सिर्फ इस्लाम के अंदर मूवमेंट ना होकर एक ऐसा मूवमेंट था जो एक भाईचारे की भावना को पैदा करे। ठीक है गाइज, तो इसी की वजह से फिर क्या हुआ कि धीरे-धीरे हमारा भक्ति जो मूवमेंट है वो भी आने लगा। और देखिए Bhaktism और सूफीज्म है, इन दोनों का काम मेनली यही था कि जो हमारे जो हिंदू मुस्लिम या फिर जो भी अलग जो पंथ हैं उन सभी को एक सेल्फलेस डिवोशन करके एक मतलब कम्युनिटीज़ को क्लोजर लेके आना, पास लेके आना, सबको बांध के भाईचारे की भावना उनके अंदर क्रिएट करना। अब हम बात करेंगे भक्ति मूवमेंट के बारे में। तो देखिए भक्ति मूवमेंट की अगर हम बात करें तो जो फेमस संत हैं शंकराचार्य जी, उनकी फिलोसफी है, वैसे तो यही इंपॉर्टेंट है, अद्वैता और मोनोइज्म। देखिए अद्वैता की अगर हम बात करें तो ये स्कूल ऑफ हिंदी फिलोसफी है। ओरिजिनली मतलब शुरुआत में इसको कहते थे पुरुषवादा, P U R U S A, पुरुष S A V A D A, पुरुषवादा इसको ओरिजिनली कहा जाता था। ये लोग ये मानते थे, मतलब अद्वैता जो वेदांता जो फिलोसफी है, अद्वैत वेदांता, उसमें देखिए अद्वैता की सोल जो है, सोल जो है नॉट डिफरेंट फ्रॉम ब्रह्मा, और ए का मतलब यहाँ पे ए डिनोट करता है नोट को, ए का मतलब है नोट और द्वैता का मतलब है टू, मतलब दो नहीं है, मीन्स नॉट टू, आत्मा इज ब्रह्मा। ये सब फिलोसफी है शंकराचार्य। अब देखिए शंकराचार्य नाइन नौवीं जो शताब्दी थी उस टाइम पे इन्होंने स्टार्ट किया था हिंदू मोमेंट जो हमारा है, कि ओरिएंटेशन मिले एक हिंदुइज्म को, इसीलिए इन्होंने ये सब स्टार्ट किया। इनका जन्म कलादी में हुआ था। कलादी देखिए एक शहर है, केरला में पड़ता है कलादी। तो बस आप ये अद्वैता फिलोसफी को याद रखिए, शंकराचार्य जी से रिलेटेड है ये। उसके बाद अगर हम बात करें तो देखिए रामानुज के हैं। देखिए रामानुज की अगर हम बात करें तो देखिए रामानुज का जन्म हुआ था चेन्नई के पास एक श्री पेरुबुंदूर है जगह है। आप याद रखिए कि बस रामानुज का जन्म चेन्नई से हुआ था, अगर आपको याद रहता है तो। अदरवाइज आप इसकी फिलोसफी याद कर रखिए। फिलोसफी है विशिष्ट अद्वैता, मतलब according to him God is सगुण ब्राह्मण। अब देखिए सगुण का मतलब क्या है कि वो लोग माने कि भाई फॉर्म, फॉर्म है गॉड की, भगवान की कोई फॉर्म है, उसे सगुण ब्राह्मण कहा गया। और निर्गुण में क्या कहते हैं, वो ये बोलते हैं कि कोई फॉर्म नहीं है भगवान की, ठीक है, कोई ऐसा फॉर्म पर्टिकुलर नहीं है, ठीक है गाइज। तो देखिए गॉड सोल मैटर ये रियल हैं, ये सब बताता है जो विशिष्ट अद्वैता फिलोसफी है। और इन्होंने एडवोकेट की एक दूसरी फिलोसफी है परबती मार्गा, मतलब path of self surrender to God, मतलब अपने आप को सरेंडर कर देना भगवान के सामने। तो ये भी एक इनकी फिलोसफी रही है। तो अब नेक्स्ट हम बात करेंगे, देखिए गाइस कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे तेरहवीं शताब्दी की बात करें तो देखिए तेरहवीं शताब्दी में एक माधवा नाम के व्यक्ति हैं, माधवा नाम के एक हमारे भक्ति रिफॉर्मर रहे हैं माधवा, कन्नड़ा रीजन, कन्नड़ा का जो एरिया है वहां से ये थे। इन्होंने प्रोपोगेट किया द्वैता और डुअलिज्म को, मतलब द्वैता और ड्यूअलिज्म की अगर बात करें हम तो देखिए इसका मतलब ये है कि जीवा, ये बात करता है जीवात्मा और परमात्मा के बारे में। इसकी फिलोसफी ये है कि वर्ल्ड जो है वो इल्यूजन नहीं है, लेकिन एक रियलिटी है, गॉड है, सोल है, मैटर, ये यूनिक है नेचर में। और देखिए इसके बाद में आता है निम्बारका, निम्बारका और वल्लभाचार्य, ये वैष्णवेत भक्ति को मानते हैं ये लोग। और देखिए ये तेलंगाना रीजन जो तेलंगाना है वहां से हैं ये। और देखिए फिर हम बात करते हैं सूरदास के बारे में, ये वल्लभाचार्य के डिसिपल हैं, चेले हैं। इन्होंने कृष्णा जो कल्ट है, कृष्ण जो, कृष्णा जो पंथ था उसको नॉर्थ इंडिया में पॉपुलर। उसके बाद में देखिए अगर हम बात करें मीराबाई की, तो मीराबाई के बारे में आप सभी को पता है, वो कृष्ण के भजन करती थी, श्री कृष्ण जी के भजन करती थी और पॉपुलर थी राजस्थान में अपने भजनों की वजह से। उसके बाद में हम बात करें तुलसी साहब के बारे में, तुलसीदास जी के बारे में, तो देखिए तुलसीदास जी जो हैं वो पूजा करते थे भगवान राम की, और उन्होंने फेमस जो रामचरितमानस है उसको कंपोज किया, उसका हिंदी वर्जन जो है रामायणा। और उसके बाद अगर हम बात करें तो देखिए चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी का जो टाइम पीरियड था उस टाइम पे क्या हुआ कि रामानंदा हैं, कबीर हैं और नानक हैं, ये ग्रेट एक तरह से जो हमारे फिलोसफर रहे हैं, Bhaktism के अच्छे रिफॉर्मर रहे हैं, वो आए और उन्होंने अपनी जो टीचिंग है वो सब फैलाई, अपने जो भी उनके विचार, जो भी फिलोसफी उनकी रही है उसको एक अच्छे तरीके से फैलाया और सोसाइटी को बहुत अच्छे से मतलब एक भाईचारे की भावना में, ब्रदरहुड की जो भावना है उसको क्रिएट करने का उन्होंने काफ़ी प्रयास किया है। तो देखिए अब हम रामानुज, रामानंद के बारे में बात करते हैं। तो देखिए रामानंद जो हैं उनका इलाहाबाद में जन्म हुआ रामानंद का, और ओरिजिनली वो फॉलोवर हैं, किसके फॉलोवर हैं? Originally follower of Ramanand, Ramanuj के। रामानंदा जो हैं वो फॉलोवर हैं रामानुज के, और बाद में उन्होंने फाउंड किया अपना खुद का सेक्ट और प्रीच किया हिंदी, कहाँ पे? बनारस और आगरा में। He was the first to employ vernacular. देखिए वर्नाकुलर का मतलब होता है अपनी खुद की जो भाषा बोलते हैं वो मीडियम होता है वर्नाकुलर। तो उसमें उन्होंने अपना जो विचार, भाषा या जो भी अपनी टीचिंग थी वो सब उन्होंने स्टार्ट किया। और उन्होंने कास्ट सिस्टम को भी, देखिए मोस्टली कास्ट सिस्टम को तो Bhaktism सूफीज्म के जो भी ये रिफॉर्मर रहे हैं सभी ने अपोज किया है। और इनके जो चेले थे वो हैं कबीर हैं, रायदास हैं, सेना है, पीपा है, धन्ना है और जो लास्ट हैं नरहारी हैं। अब देखिए आप बिल्कुल ये पॉइंट नोट करिए कि रामानंद जो हैं उनके चेले कौन-कौन हैं, उनके डिसिपल जो हैं कबीर, राम, रायदास। अब देखिए कबीर की बात करें तो कबीर एक मुस्लिम फैमिली को बिलोंग करते थे, रायदास जो हैं वो कोबलर थे, और जो इसके बाद सेना है वो एक नाई थे, बार्बर। साधना की अगर बात करें तो वो एक ब्यूचर थे, और धन्ना की अगर हम बात करें तो धन्ना जो हैं वो एक जाट फार्मर थे, नरहारी गोल्डस्मिथ थे, और पीपा एक राजपूत राजा थे। ऐसे याद नहीं रहा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि एग्जाम में ऐसे नहीं पूछेगा कोई आपसे कि ये जाट था या फिर राजपूत था। बस आप याद रखिए कि रामानंद के जो डिसिपल हैं वो कबीर हैं, रायदास हैं, सेना, पीपा, धन्ना। एक दो नाम याद रहे तो अच्छी बात है, वरना कबीर तो आप याद रखना बिल्कुल। अब हम कबीर के बारे में बात करते हैं। देखिए कबीर, कबीर साहब जो हैं उनके बारे में बात करें तो इनकी लाइफ बहुत इंटरेस्टिंग रही है, और कबीर एक बहुत महान रिफॉर्मर आप कहेंगे इनके बारे में अगर आप जानेंगे। देखिए कबीर साहब जो हैं मोस्ट फेमस डिसिपल हैं रामानंद के। अब देखिए इनका जन्म हुआ बनारस में, एक ब्रह्मा, ब्राह्मण जो विधवा है उसके घर में कबीर का जन्म हुआ। और उसके बाद में क्या होता है कि इनको ब्रोटअप किया जाता है, मतलब इनको बड़ा किया जाता है, पाला जाता है एक मुस्लिम कपल के द्वारा। बाई प्रोफेशन से वो वीवर थे, लेकिन बस आप ये थोड़ा सा स्टोरी एज याद रखिए बस। और इनकी अगर बात करें हम तो रामानंद ने इनको इतना वो बना दिया कि अपने इनको इतनी नॉलेज दी हिंदू रिलीजन की और मुस्लिम रिलीजन की, इतने इनको फिलोसफिकल आइडियाज़ दिए, इन्होंने खुद से बहुत कुछ सीखा। और इन्होंने बाद में ये किया कि मैं हिंदुइज्म और हिंदूज़ और मुस्लिम जो है इनके बीच में हार्मनी पैदा करूंगा, भाईचारे की भावना करूंगा, दोनों जो सेक्ट हैं इनको एक बना के रखूंगा। ये सब इनकी टीचिंग थी कि equality of man before God, ये सब इनके आइडियाज़ हुआ करते थे। ये इनका एक फेमस, देखिए मैं यहाँ पे इंक्लूड किया है मैंने यहाँ पे कि Hindu and Muslim as a pot of same clay, मतलब एक ही मिट्टी के बनाए हुए हैं हिंदू मुस्लिम, ऐसा भी ये बोलते थे, ठीक है। तो आप ऐसा थोड़ा सा ये कोट मतलब इनका लिखा हुआ स्पेशल है, तो आप ऐसे याद रखिए।
और ये तो ये भी बोलते थे कि राम और जो अल्लाह है, टेम्पल मॉस्क है, ये भी सेम है। तो आप सब समझ गए हैं इनके बारे में, कबीर जी के बारे में। और देखिए कबीर जी को जो फॉलो किया, जो इनके फॉलोवर थे उनको कबीर पंथी कहा गया। अब हम गुरु नानक साहब के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। देखिए गुरु नानक साहब जो हैं वेल नोन प्रीचर, संत, एक विचारक, रिफॉर्मर रहे हैं। अगर आप बात करें सिख रिलीजन के बारे में, सिखिज्म की बात करें, ये डिसिपल थे, कबीर के ही चेले थे गुरु नानक साहब। तो आप इसको नोट कर सकते हैं। इनका जन्म तलवंडी में हुआ था गुरु नानक साहब का। तलवंडी लाहौर में पड़ता है, लाहौर के पास ही है तलवंडी। और देखिए इनकी भी मोस्टली टीचिंग वही थी कि सेल्फलेस रहना है, लोगों की सेवा करना है, भाईचारे की भावना को पनपाना है, ट्रुथ का साथ देना है, पूरी ज़िंदगी सच्चाई के साथ, ऑनेस्टी के साथ जीना है, ये सब इनकी टीचिंग रही है। ठीक है गाइज, काइंडनेस के साथ, दयालुता के साथ रहना है। और जो इनके फॉलोवर हुए उनको आप सभी को पता है वो सिख कहलाए। अब हम चैतन्य के बारे में बात करते हैं। देखिए चैतन्य जो है ये भी एक वेल नोन रिफॉर्मर रहे हैं। बंगाल का जो एरिया है वहाँ पे इन्होंने कृष्णा जो पंथ है उसको फैलाया था। और बाद में देखिए धीरे धीरे इन्होंने भी अपने आइडियाज़ को पूरे ऑल ओवर कंट्री में फैलाया और इन्होंने universal brotherhood of man and इन्होंने कंडेम किया जो लोग कास्ट सिस्टम या रिलीजन को, इन इसके ऊपर बेस जो भी फिलोसफी थी उसको कंडेम किया। इन्होंने भी मतलब जो हमारे पहले के जो रिफॉर्मर रहे हैं, कबीर साहब हैं, रामानंद हैं, रामानुज हैं, उन सभी की तरह इन्होंने भी अपनी फिलोसफी को सभी को एक करके सभी एकता से रहें, इन सब चीज़ों के ऊपर इन्होंने भी अपने विचार दिए। उसके बाद में आते हैं ज्ञानदेव। अगर ज्ञानादेव बोलें आप या ज्ञानदेव बोलें, एक ही बात है। तो देखिए ये फाउंडर हैं Bhakti movement के महाराष्ट्र में, तेरहवीं शताब्दी की अगर हम बात करें ज्ञानदेव की, तो देखिए it was called Maharashtra Dharma, ठीक है, ये भी आप याद रखिए। इस जो मूवमेंट, Bhakti movement को जो महाराष्ट्र में तेरहवीं शताब्दी में इन्होंने किया उसको महाराष्ट्र धर्मा भी कहा गया। He wrote a commentary of Bhagavad Gita, Dnyaneshwari जिसको कहा गया, एक कमेंट्री है भगवत गीता के ऊपर जिसको ज्ञानेश्वरी कहा गया, इन्होंने वो उसको लिखा है। उसके बाद में देखिए नामदेव जी आते हैं। नामदेव का आपको पता है, मराठी भाषा, मराठी रीजन के जो हैं नामदेव। तो नामदेव जी का भी यही था कि सभी में लव, प्यार की भावना रहे और सभी एक साथ रहें। ये भी इन्होंने भी अपोज किया कास्ट सिस्टम को। उसके बाद में आते हैं एकनाथ और तुकाराम। अब देखिए इनमें से सबसे जो इंपॉर्टेंट अगर हम बात करें तो तुकाराम है। देखिए तुकाराम क्यों इंपॉर्टेंट है, देखिए सभी ने कास्ट सिस्टम को आप किसी के बारे में कुछ भी आए तो आप ये चीज़ें लिख सकते हो कि love to humanities, love to God है, ये सब ऐसे जो पॉइंट्स हैं ये मोस्टली सब में कॉमन मिलेंगे आपको। लेकिन देखिए तुकाराम की बात करें तो एक स्पेशल है महाराष्ट्र में, जैसे कि संत महाराष्ट्र के ही हैं, ये भी तुकाराम है, नामदेव, एकनाथ, ज्ञानदेव, ये महाराष्ट्र से ही हैं। तो देखिए तुकाराम जो है वो कंटेम्प्रेरी है शिवाजी के। आप सिर्फ ये पॉइंट याद रखिए कि तुकाराम जो है वो कंटेम्प्रेरी किसके हैं, शिवाजी के कंटेम्प्रेरी हैं। ठीक है गाइज, तो आप देखिए मराठा जो हैं उनमें भी एक नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद की भावना क्रिएट करी थी ये जो संत रहे हैं महाराष्ट्र के, ज्ञानदेव, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम।
नेक्स्ट हम बात करेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ Bhakti Movement. ये जो Bhakti Movement है इसका क्या इंपॉर्टेंस है, तो कि गाइज ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एज इट इज आप नोट कर सकते हैं इन पॉइंट्स को। देखिए डेवलपमेंट ऑफ रीजनल लैंग्वेज हुआ कि जो रीजनल भाषा है, अपने क्षेत्र की भाषाएं हैं, वहां पे Bhakti Movement, भक्ति जो आंदोलन है ये होने से वहां की जो लोकल भाषा है उसका डेवलपमेंट हुआ। दूसरा सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिए importance of women in society was also increase. आपको इंपॉर्टेंस ऑफ वुमेन का सोसाइटी के अंदर वो भी आपको इंक्रीज हुआ, बढ़ा हुआ दिखेगा। क्यों? क्योंकि Bhakti Movement जो था वो इक्वल इंपॉर्टेंस देता था मैन वुमेन सभी को, क्योंकि उनकी तो फिलोसफी यही होती थी, किसी को वो लोग नीचा ऊंचा ऊपर अपर लोअर ऐसा नहीं मानते थे वो लोग, इसीलिए तो ये फेमस है इनकी जो टीचिंग्स है वो। अब दूसरा देखिए, give the people, give to people simple religion, मतलब इनका कोई ऐसा पर्टिकुलर रिलीजन नहीं था, लेकिन ये लोग ये मानते थे कि भाईचारे की भावना सबसे ज़्यादा जोर इसी बात पे देते थे, सभी के साथ प्यार से रहना, ट्रूथ के साथ अपनी लाइफ को जीना, ऑनेस्टी के साथ रहना, ये सब इनकी फिलोसफी हुआ करती थी। और new idea of life of charity and service to follow to fellow people, मतलब कि अपने साथ के जो लोग हैं उनकी हेल्प करना, ये सब, ये सब उस टाइम पे आइडियाज, और तो इसीलिए ये सब इंपॉर्टेंस है Bhakti Movement का। इन सब चीज़ों का एक डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए लास्ट में हम जैसा कि हर लेक्चर के एंड में करते हैं कि जो मॉडल क्वेश्चन एंड आंसर हैं हमारे, उनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। देखिए पहला जो क्वेश्चन है वो है कि the most famous disciple Ramanand का कौन है। आप, आप कमेंट करके बताइए कि रामानंद का जो फेमस डिसिपल है वो कौन है। कबीर हैं। Madhava preach his principle in, Madhav ने अपनी जो ये देखिए कन्नड़ रीजन को बिलोंग करते थे तो उसी भाषा में अपने वो देंगे, है ना, अपनी जो फिलोसफिकल आइडियाज हैं वो सब। नेक्स्ट जो है कि Ajmer was the centre of activity. Ajmer किसका एक्टिविटी सेंटर था? चलो आप बिल्कुल आप कमेंट करके चलो मुझे बताइए कि जो अजमेर है ये किसका मतलब एक सेंटर ऑफ एक्टिविटी बन गया था। देखिए ये जो है ये ख्वाजा मोइनुद्दीन। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है ये निम्बारका और Vallabhacharya preach their teaching in, कौन से रीजन में प्रीच की थी इन्होंने अपनी टीचिंग? तेलंगाना में। और तुकाराम किसके कंटेम्प्रेरी हैं? देखिए गाइस यहाँ पे पिक्चर साफ शो नहीं हुई है लेकिन मैं सबको डिक्टेट कर रहा हूँ। तुकाराम जो है वो किट-, किसके कंटेम्प्रेरी हैं, मतलब समकालीन हैं, तो शिवाजी के हैं, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब अगर हम बात करें तो देखिए ये मैच ऑफ द फॉलोइंग है, तो देखिए मैच ऑफ द फॉलोइंग की अगर हम बात करें तो इसमें है कि शंकरा जो है वो कहाँ से, अब देखिए हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि शंकरा जो है वो कलादी से, कलादी कहाँ पे पड़ता है आप सभी को पता है, केरला में पड़ता है कलादी। दूसरा जो है वो है रामानुज। देखिए रामानुज जो है ये श्री पेरुम्बुदूर है, ये चेन्नई में पड़ता है तो वहां से बिलोंग करते थे। और नानक साहब का तो आपको सभी को पता है, तलवंडी जो लाहौर के आज पास में है वहां से थे, और रामानंद जी इलाहाबाद से बिलोंग करते थे।
अब देखिए कुछ ये फेमस हैं कि करेक्ट स्टेटमेंट हमें बताना है कि देखिए Jnanadev was the follower of Bhakti movement in Bengal, ये बिल्कुल गलत है। आप सभी को पता है कि ज्ञानदेव कहाँ से थे, कहाँ से थे भक्ति, मतलब एक भक्ति मूवमेंट को फैलाने वाले, महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे। He wrote a commentary of Bhagavad Gita called Jnaneshwari. ये तो सही है कि ज्ञानदेव की अगर हम बा, बात करें तो उन्होंने कमेंट्री लिखी थी, ठीक है ना, भगवत गीता, जिसको क्या कहा गया, ज्ञानेश्वरी। और he was the contemporary of Shivaji. यार शिवाजी के कंटेम्प्रेरी कौन थे, तुकाराम थे शिवाजी के कंटेम्प्रेरी। तो he was the disciple of Guru Nanak, Guru Nanak के चेले थोड़ी थे, है ना। तो गाइज इसी के साथ हमारा ये लेसन एंड होता है। I hope आपको अच्छा लगा होगा। आप अपने सुझाव या कमेंट क्वेरी जो भी हैं आप मुझे डायरेक्ट मेल कर सकते हैं, मेल आईडी नीचे आपको मिलेगा। इसी के साथ मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हैव ए ऑसम डे।